आइनेक्स मीडिया के कथित भ्रष्टाचार में पूर्व ग्रिमंत्री पीच दमरम का नाम इंदरानी मुखरजी की बजह से आया है, जिन पर उनकी ही बेटी की हत्या का आरोब है. इंदरानी मुखरजी आयनेक्स मीडिया की प्रमूटर रही है और सीबिया ने दावा किया है कि जब पीच दमरम वितमंत्री थे तब उनकी इंदरानी मुखरजी से मुलाकात हुई थी. इंद्रानी ने ये भी बताया कि चिदमरम नहीं उन्हें अपने बेटे कार्थी चिदमरम के पास भीजा था इंद्रानी के इस बयान से पीच दमरम के लिए कितनी मुश्किले खड़ी हो सकती हैं हमारे सहयोगी सिधात पांटी बता रहे हैं काफी ड्रमाटिक फैशन में सीबी आए के द्वारा ग्रिफतारी हुई थी पीच दमरम की सीबी आफिसेस को उनके दर्वाजा और गेट और दिवार फाननी पड़ी उन तक पहुंचने के लिए और अब सीबी आई की मांग रहे है कि उन्हें कस्टोडियल रिमांड दी जाए ताकि उनसे पूर्स्ताज की जा सके लेकिन चिदाबरम का बार बार रही कहना है कि उन्होंने जो भी कहना था कह दिया है पिछले इतने महीनों से और और कुछ नहीं है उनके पास लेकिन सरका लाने थे विदेश से पैसे लाने थे अपनी कंपनी आई एनेक्स मीडिया में तो 2006-2007 में वो जब पी चदामरम से मिली थे जो मंत्री थे उस समय तो उन्होंने कहा था कि आप मेरे बेटे कार्ती चदामरम से भी मुलाकात कर लें कार्ती चदामरम ने उनके मुताबिक जोप है और केस चल रहा है अपनी ही बेटी का मर्डर करने का महराष्ट्रा में पहले मुंबई पुलीस ने उनके खिलाफ आरोप लगाया था आरोप दर्शिय थे और उसके बाद जब सीबी आई को केस ट्रांसफर किया तो सीबी आई ने भी उन्हें आरोपी माना है अपन केस में जो एक सरकारी गवा बन के सामने आई हैं सीबी आ का कहना कि उनके पास और भी सबूत हैं लेकिन पीच दाबनम का कहना है कि ये सारा जो है एक तरीके से पुलिटिकल शर्यंतर हैं उन्हें फसाने के लिए और पुलिटिकल विच्छंट है नई दिली में सिधार्त प